सलमान की तरफ से आया हुआ अमन का पैगाम शारुख खान ने अंसुना कर दिया दुबारा पूशने पर किंग खान ने इसे अंसुना किस्सा बता दिया और जूम को दे डाली मसालिदार स्टोरीज ना बनाने की नसीह लगता है ड्रीम्स बेचने वाले शारुख खान को सलमान की दोस्ती का पैगाम भी ड्रीम ही लगा इसलिए उन्होंने हमें ड्रीम्स ना बेचने की दलील दी लेकिन हम क्या करें हम तो रियालिटी बेचते हैं इसलिए हम सलमान की दोस्ती का रियल पैगाम जब शारुख खान के सामने लेकर पहुँचे तो उन्हें ये भी हमारा भुना हुआ कोई ड्रीम ही लगा और उन्होंने बता नहीं क्यो इसको भी मजागी मना दिया सल्मान रिसलिए ज़स्मान रेसीं बेच्व कोट紹ारा थेमीorthना के सामने लेकित keeping तो है नंससे कोब का अगा शूंक भी में। क्योंकि reportedly एंदाबाद में अपनी फिल्म की recent promotional event में सलमान ने शायद मजाक में ही एक newspaper को कह दिया कि वो SRK से patch up के लिए तयार हैं बशरते ये बात secret रखी जाए और तो और सुनने में ये भी आया है कि सलमान ने ये hint भी किया कि अगर शारुक खान उनके दरवाजे पर आएंग बस सलमान की तरफ से आए इस पैगाम को लेकर जुम पहुँच गया किंग खान के बास पर लगता है किंग खान पैचप को तो छोड़िये सलमान खान के किसी भी मुद्दे बर बात करने के मूड में बिलकुल भी नहीं है You gotta stick to what is right, correct and fun. You can have a lot of entertainment by just not creating issues between people who don't have issues. Really शारुक? तो क्या वाकई सलमान और आप के बीच कोई इस्यू नहीं है? क्या वाकई बॉलिवुड के दो टॉप खान्स पिछले चार सालों से यूही अलग-अलग राह पर चल रहे हैं? लेकिन लगता है किंग खान सलमान से अपनी राइवल्री के फैक्ट को भी एक्सेट करने को तयार नहीं हैं. तब ही तो देखिए कैसे अपने ही बुने हुए जाल में भस गए किंग खान. बहसे आपको बता दें कि ये वही हाजर जवाब किंग खान है, जो अपने सेंस अप हुमर से मीडिया के टेड़े से टेड़े सवालों को धराशाई करते आये हैं. पर अब लगता है खत्म हो गए हैं सारके के तरकश के सारे तीर. वहीं, सारके सलमान के वार के पिछले चार सालों में ऐसे कई मौके आये हैं. जब मीडिया को टेड़े मेड़े जवाब देने वाले सलमान ने शारुख खान से अपनी एक्वेशन पर दिल खोल कर बात की है. जब बारी आती हैं सलमान के मुद्दे पर शारुख खान के बुलने की, तो शारुख खान अनीजी हो जाते हैं. और बात हुमा कर शुरू कर देते हैं मीडिया की तरफ लेंगेम. Salman recently just said that he'd like to patch up with you, your comments on that? Sorry? Salman recently said in the event that he would like to patch up with you. I did and this is what educated me. You know, that how much has ever Zoom wants to have the scoop and the breaking news story and go on Twitter and become the first one to say some nonsense which does not exist. Nonsense which does not exist. Nonsense which does not exist. ओहो, SRK ने तो खान वार को ही नॉंसेंस बता दिया, ऐसे में मामला थोड़ा पेचिदा हो गया है, क्योंकि जिसे शायद इश्यू समझ कर सलमान ने अपनी तरफ से भेजा अमान का पैगाम, शारुख खान की नजर में वो कोई मुद्दा ही नहीं है, ऐसे में लगता है कि ब दिन आये, जब किंग खान भी अमन के लिए थोड़ी पहल करेंगे, तभी शायद हो पाएगा, SRK सलमान के बीच पैचा, और पूरी हो पाएगी बॉलिवुड में अमन की आशा, परुद्रानी चटोराज, Zoom, Mumbai झाल झाल झाल